हेलो एवरीवन, वैसे तो sheer khurma बनाना बहुत ही आसान है, पर लोग इसे कॉम्प्लिकेट समझते हैं। तो आज हम बनाएंगे ऑथेंटिक वैसे sheer khurma जो कि बहुत ही गाढ़ा creamy बनने वाला है और आप इसे कभी भी बनाकर एंजॉय कर सकते हो, ठंडा या गर्म। तो वीडियो शुरू होने से पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो। तो पहले हम इंग्रीडियंट्स देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिए हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स जैसा कि काजू, बादाम, पिस्ता, चिरौंजी एंड किशमिश। आप चाहो तो और भी ऐड कर सकते हो लाइक ड्राई खजूर। और ड्राई फ्रूट्स बहुत ही गर्म होते हैं तो इसे रात भर भिगोकर फ्राई करना होता है अगर आप रोज़ा के बाद खाते हो तो, वरना आप डायरेक्टली भी फ्राई कर सकते हो। साथ में मैंने लिए हैं एक कप के करीब रोस्टेड सेवियाँ। ये बहुत ही बारीक वाली सेवियाँ हैं, मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। साथ में मैंने लिए हैं आधी कटोरी कंडेंस मिल्क। आप कितना स्वीट खाते हो उस बेसिस पर कम क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हो। अगर कंडेंस मिल्क अवेलेबल नहीं है तो आप इसकी जगह क्या डाल सकते हो वो मैं आगे बताऊंगी। नेक्स्ट हम यूज़ करने वाले हैं खोया, इसका आधा पैकेट ही हम यूज़ करेंगे। फिर लेना है दूध, ये पूरा एक लीटर दूध है, वही नॉर्मल वाला दूध है। इसमें से मैंने आधी कटोरी दूध निकाल ली है खोया के लिए। साथ में हमें लेना है देसी घी for roasting seviyan and dry fruits. Garnishing के लिए एंड टेक्सचर के लिए केसर, ये ऑप्शनल है। साथ में यूज़ करना है इलायची पाउडर फ्लेवर के लिए। अब हम गैस पर एक पैन लेंगे और इसमें डालेंगे दो चम्मच घी। घी गर्म होने के बाद डालना है ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स का हल्के हाथों से भूनना है मीडियम फ्लेम पर एक से दो मिनट के लिए। जब हम फ्राई करेंगे उसी टाइम खुशबू से पूरा घर महकने लगेगा। बहुत ही आसानी से एंड जल्दी से बन जाएगा हमारा sheer khurma, वो भी गाढ़ा एंड creamy. तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स हल्का सा गोल्डन हो चुका है तो इसे ठंडा होने देंगे। तब तक हम सेवियाँ को बारीक बारीक तोड़ लेते हैं। केयरफुली करना पड़ेगा क्योंकि बहुत ही उड़ती है, तो हम धीरे धीरे इसे अच्छे से तोड़ लेंगे। अगर इसमें कोई मोटी सेवियां हैं तो इसे अलग से निकाल लेंगे। फिर वही पैन ले लीजिए जिसमें हमने ड्राई फ्रूट्स रोस्ट किया था एंड पैन में डालेंगे दो चम्मच घी एंड तुरंत ही डाल देंगे सेवियां। सेवियां घी में डालते ही इसे कंटिन्यूसली स्टेयर करना होता है वरना ये जल जाती है। तो हम इसे एक आध मिनट के लिए रोस्ट करेंगे क्योंकि हमारी जो सेवियां हैं ये ऑलरेडी रोस्टेड है। जब सेवियां फूली फूली लगे तो गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है। फिर sheer khurma बनाने के लिए एक बड़ा वाला पैन या फिर पतीला और इसमें डालेंगे हम दूध। पहले तो दूध को ऐसे ही गर्म होने देना है, ये दूध प्लेन ही है, full fated के क्रीम वाला नहीं लेना है। इसी दूध से हम बहुत ही लाजवाब shahi sheer khurma तैयार करेंगे। बिलीव करिए, अगर आप एक बार बना लेंगे फिर बार बार बनाकर खाएंगे। दूध गर्म होता है तब तक हम खोया को दूध के साथ मिला लेते हैं। बहुत ही आसान तरीका है। पहले तो दूध में डालकर चम्मच से मिक्स करना है, ना ही इसे गर्म करना है और ना ही खोया को मेल्ट करना है। बस इसे एक साइड रख दीजिए, इसका यूज़ हम आगे करने वाले हैं। और जब दूध में बॉईल आ रहा है ऐसा लगे तो उस टाइम को गैस की फ्लेम को मीडियम कर देनी है और उस टाइम पे डालना है रोस्टेड सेवियाँ। थोड़ा थोड़ा करके सेवियाँ को डाल देना है। फिर कड़छी या स्पून से इसे दूध के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर स्टेर करना ज़रूरी है क्योंकि हम जो भी इंग्रेडिएंट्स डालते हैं वो नीचे की साइड चिपकने लगता है, क्योंकि हमें गाढ़ा sheer khurma बनाना है तो बारी बारी स्टेर करते रहिए।
इसके बाद जो चीज़ डालनी है वो है कंडेंस मिल्क। अगर आपके पास कंडेंस मिल्क अवेलेबल नहीं है तो आप कैरेमल suger भी यूज़ कर सकते हो। एक पैन में थोड़ा सा बटर डाल के suger को मेल्ट करना है। कैरेमल फॉर्म में आ जाने के बाद इसे इस स्टेज पर यूज़ कर सकते हो। और जब कंडेंस मिल्क डालते हो तो कंटिन्यूसली स्टेयर करना है। कंडेंस मिल्क बहुत ही गाढ़ा एंड चिपका चिपका होता है तो पैन में चिपक जाएगा और जलने लगेगा, तो टू बी केयरफुली। और हम कंडेंस मिल्क डालते हैं इसलिए यहाँ पर हम suger नहीं डालेंगे क्योंकि कंडेंस मिल्क ऑलरेडी बहुत ही स्वीट होता है। इस स्टेज पर हमें डालना है इलायची पाउडर। इससे sheer khurma में फ्लेवर मिलता है और एक अलग ही महक आना शुरू हो जाती है। यानी इसे डालने के बाद अच्छे से मिल्क के साथ मिक्स कर लेना है। और आप देख सकते हो इतनी प्रोसेस में ही जो दूध है वो एक लेयर कम हो चुका है, यानी दूध जो है वो गाढ़ा हो रहा है, टेक्सचर भी बढ़िया फॉर्म में आ गया है। आप इस स्टेज पर थोड़ा सा केसर दूध में मिलाकर डाल सकते हो फॉर फ्रेग्रेंस एंड टेक्सचर के लिए, बट यहाँ पर मैं सिर्फ केसर गार्निशिंग के लिए यूज़ करूँगी क्योंकि हर किसी के पास अवेलेबल होता है या नहीं, तो हम वही बनाएंगे जो हर घर में आसानी से मिल जाए और लोग खुशी से खा पाए। एंड यहाँ पर जो है दूध पूरा गाढ़ा हो चुका है एंड सेवियाँ भी अच्छे से फूल चुकी है। तो इस टाइम पर हम गैस को ऑफ कर देंगे एंड डालेंगे हमने जो खोया मेल्ट किया था वो। इसे डालने के बाद आधी मिनट के लिए ऑफ फ्लेम पर स्टेयर करें एंड लास्ट में रोस्टेड ड्राई फ्रूट से गार्निश करें। आप चाहो तो रोज़ प्लेट्स भी यूज़ कर सकते हो या फिर खजूर भी। एंड इसे गर्म sheer khurma में मिक्स कर ले ताकि वो भी फ्लेवरफुल हो जाए।
तो लीजिए हमारा creamy खुशबूदार लाजवाब shahi sheer khurma. ये रेसिपी में ना ही हमने full fated दूध लिया है, ना ही मिल्क पाउडर और ना ही suger यूज़ किए। एकदम creamy sheer khurma बना है। तो इस eid पे आप ज़रूर ट्राई करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।